राधे राधे, आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। फैमिली और फ्रेंड में वीडियो ज़रूर से शेयर करें। Janmashtami special पोशाक मैंने ये बनाई है, आप भी घर पर बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक कपड़ा ले लिया है, कॉटन का ही लिया है। उसको मैंने इसकी जो इसका व्यास है वो दस इंच है। और मैंने इसी को जैसे मैं दिखा रही हूँ उसी को रखकर गोलाई में कट कर लिया है। अगर ऐसे कट कर सकते तो ठीक है, वरना कोई थाली ले लें, प्लेट ले लें जिसका व्यास दस इंच हो। और ये पोशाक चार से पाँच नंबर के लड्डू गोपाल जी को आराम से आ जाएगी। तो ये कपड़ा मैंने नेट का लिया है। नेट का कपड़ा इसकी लंबाई पूरा एक मीटर है, तो डेढ़ मीटर हमें इसकी चौड़ाई चाहिए ही होगी लंबाई। और चौड़ाई मैंने इसकी इतनी ली है। और कपड़ा जो लिया था हमने कॉटन का, इसकी गोलाई में सिलाई लगा लेंगे और इसको सीधा कर लेंगे। इसमें हमें बुकरम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिना बुकरम की ये पोशाक बन जाएगी। अब मैं एक गोटा ले रही हूँ। गोटे को यहाँ पर साइड से लगा लूँगी, जहाँ दो साइड हमने कट किए हैं ड्रेस पहनाने के, वहाँ पर इस तरह से कपड़े को दबाते हुए हम गोटा लगा लेंगे। तो यहाँ पर बहुत ही आसान तरीके से गोटा लग सकता है। तो यहाँ पर मैंने गोटा लगाया है, आप चाहे तो पूरी गोलाई में भी गोटा लगा सकते हैं। इसके बाद में मैं नेट ले रही हूँ। नेट को देखिए इसी तरह से हमें रखते जाना है, छोटी छोटी प्लेटें लगाते जाना है और ये हमारा सर्कल बनकर तैयार हो जाएगा धीरे धीरे। एक तो आप उधर की साइड बना सकते हो या फिर आ, सही रहेगा कि हम बड़ी वाली साइड रखकर बनाएं। तो, तो देखिए इस तरह से मैंने सलवटें देते हुए यहाँ पर नेट का कपड़ा लगा लिया है। तो यहाँ पर मुझे डेढ़ मीटर जितना का नेट लग गई है। अब देखिए इसको हम जैसे रखते जाएंगे वैसे ही हमारी ये प्लेटें खुद से बनती जाएगी और उसी के ऊपर हमें इसके जो कमर है वहाँ पर हल्की सी सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर इसी तरह से सिलाई आएगी। तो सिलाई कहाँ लगानी है तो मैं इसको उल्टा कर कर आपको दिखा देती हूँ। इसकी कमर की गोलाई में सिलाई लगानी है और बीच में जो भी नेट बच जाएगी उसे हमें कट कर लेना है। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से साइड से हमें रखते हुए इसको करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कट कर लिया है और साइड से जो नेट बचा है उसे भी मैंने कट कर लिया है। फिर मैंने बांधनी प्रिंट का ग्रीन कलर का कपड़ा लिया है जिसकी लंबाई है चौबीस इंच और चौड़ाई चार इंच है। फोल्ड करेंगे तो ये दो इंच रह जाएगी। तो इस तरह से कपड़े को अंदर दबाते हुए हम रखेंगे और छोटी छोटी प्लेटें इसके ऊपर लगा लेंगे और एकदम छोटा पीस इसको बनाकर हमें तैयार करना है। तो मैंने इस तरह से इसको तैयार कर लिया है। अब हम इसको रखेंगे और साइड में इसको एक साइड लगाएंगे और इसकी गोलाई बीच तक ही आनी चाहिए, पूरे में हम इसको नहीं लगाएंगे। जैसे कि मैं दिखा रही हूँ, हमें एक साइड ही इसको लगाना है। इसके ऊपर प्लेटें लगाते हुए अच्छे से दबाकर हमें इसको सेट करके लगा लेंगे। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से सेट करके लगा लिया है, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन आई है। अब मैं जिगजैग वाली गोटे वाली लेस ले रही हूँ, इसको मैं साइड में लगा लूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने साइड में इसको लगा लिया है। अब हम कमर की पे पट्टी बनाएंगे। तो कमर की हम मैं माप ले लूँगी। इसकी कमर की माप पाँच इंच जितनी आई है। तो यहाँ पर मैंने कपड़ा ले लिया है जिसकी लंबाई छः इंच है और चौड़ाई डेढ़ इंच है। तो कपड़े को इस तरह से दबाकर इसके ऊपर रखेंगे और इस तरह से हम देखिए सिलाई लगा लेंगे और यहाँ पर भी कपड़ा दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। अब हमें कपड़ा इस तरह से मिल जाएगा और अब हम इसे उल्टी साइड रखेंगे और एक जो भी डोरी हमें कमर में लगानी है वो रख लेंगे और कपड़े को इस तरह से दबाकर फिर दबाकर इसके ऊपर रखेंगे और हम सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से ये हमारी कमर की पट्टी बनकर तैयार हो जाती है। तो देखिए हमारा ये घेरा बनकर कली बनकर तैयार है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब मुझे हमें पेटी बनानी है और इसके ऊपर जो डेकोरेशन है वो मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए नेट की मैंने दो पट्टियाँ ले ली हैं और इसको मैंने एक तरफ सिलाई लगाकर सीधा कर लिया है। छः छः इंच की है ये और साइड में हम गोटा लगाएंगे कपड़े को फिर से दबाते हुए। तो देखिए यहाँ पर मैं पट्टी तैयार हो गई है। इस पट्टी को एक दूसरे के ऊपर रखते हुए डेढ़ इंच जितनी सिलाई लगा लेंगे और नीचे गोटे की पट्टी को दबाकर हम पट्टी बना लेंगे। तो देखिए हमारी ये पट्टी बनकर तैयार है और दोनों पीस हमारे बनकर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर मैंने ग्लू गन को गर्म कर लिया है और यहाँ पे छोटे-छोटे मैं स्टोन लगा रही हूँ। ये मेरे पास थे और मैं पोशाकें बनाती हूँ तो उसके ऊपर लगाने के लिए मुझे चाहिए ही रहते हैं। तो यहाँ पर इसी तरह से मैंने इसको डेकोरेशन कर, कर दिया है छोटे-छोटे कुंदन लगाते हुए। और इसी के साथ एक बड़ा फ्लावर भी आ, मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ और इसके ऊपर एक छोटा डायमंड लगा रही हूँ जिससे बहुत ही अच्छी डिज़ाइन आएगी। आपके पास जो भी कुंदन हो आप वो लगाएं। पोशाक बहुत ही अच्छे तरीके से जैसे हम चाहें उस तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। जैसे हमारे दिमाग में क्रिएटिविटी हो उस हिसाब से हम डेकोरेशन कर सकते हैं। मेन होता है कि जो हमने वो चीज़ है ना वो बना दी है और हमारी पोशाक डेकोरेशन करके तैयार हो गई है। Janmashtami पर, राखी पर कभी भी पोशाक पहनाएं और ये वीडियो चैनल पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फैमिली और फ्रेंड में वीडियो जरूर से शेयर करें। धन्यवाद।